कि इस लेवल के नीचे प्राइस वापस जाएगी, क्योंकि इसने छोटा मोटा लॉट यहां पर नहीं खरीदा है, इसने छोटा मोटा ऑर्डर यहां पंच नहीं किया है, इसने बड़ा मोटा ऑर्डर यहां पंच किया है। तो यहां से प्राइस जाने का, नीचे जाने का probability is very very low. ये होता है order block support level, right. और उसके बाद आप देखो कि प्राइस किस तरह से सर्राटे से ऊपर जाती है। नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, 2024 का ये पहला वीडियो है और मैं बहुत बहुत आपका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं इस पहले सेशन में। और हम ये आशा करते हैं प्रभु से कि आपके जीवन में समृद्धि, धन और स्वास्थ्य की विधि हो और आपका नॉलेज बढ़े और आप जो है आगे बढ़े नॉलेज के साथ। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हम सब price action इस्तेमाल करते हैं, price action की कई टेक्निक्स हम इस्तेमाल करते हैं। तो आज मैं आपके साथ कुछ उन्हीं price action में कुछ स्पेशल टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताऊंगा, कुछ price action के कुछ ऐसे न्यूआंसेस आपको बताऊंगा जिससे आपकी एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन उस उन price action की जो बहुत बढ़ जाएगी, मतलब एक लेवल बढ़ जाएगी। आप उन price action के टेक्निक्स को जो आप इस्तेमाल करते हो उसे और इफेक्टिवली इस्तेमाल कर पाओगे। तो कि जिस बात की देरी, जल्दी से चलते हैं प्रेजेंटेशन की ओर। और तो फ्रेंड्स, आपने मेरे को बहुत बार, ऑलमोस्ट हर बार बोलते सुना होगा कि जो price action जो trading टेक्निक है ये one of the most potent trading technique है, बहुत इफेक्टिव, सबसे स्ट्रॉन्ग trading टेक्निक है, ये सबसे स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर है, ये सबसे स्ट्रॉन्ग सिस्टम है, ये सबसे स्ट्रॉन्ग एल्गोरिदम है, जो भी आप समझो ये सबसे स्ट्रॉन्ग टेक्निक है। लेकिन ऑन सेवरल ओकेजन्स आपने देखा होगा कि आ, कई बार आपकी एंट्री जो होती है वो मिसमैच हो जाती है या लेट हो जाती है, आप अपनी एंट्री को वेल टाइम नहीं कर पाते, कई बार एग्जिट को वेल टाइम नहीं कर पाते, कई बार price action को आप उतनी इफेक्टिवली यूज नहीं कर पाते। तो जैसे मैंने कहा कि क्या रीजन है इसके नीचे, अंडरलाइंग रीजन क्या है? इसके नीचे अंडरलाइंग रीजन ये है कि कुछ मिसिंग लिंक, कुछ कमजोर कड़ी है जो कि आपको रोक रही है। तो आज के एपिसोड में जैसे मैंने आपको कहा कि हम उन्हीं मिसिंग लिंक पे थोड़ा सा फोकस डालेंगे। तो जैसे in this video we will explore essential price action concept that should always be taken into account when practicing price action trading. ठीक है, तो ये इस वीडियो का शीर्षक है। तो सबसे पहले फॉलोइंग द ट्रेंड स्ट्रक्चर, देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस चीज को आपको समझना होगा कि जब भी आप price action टेक्निक इस्तेमाल करते हो या जब भी आप ट्रेड करते हो, आपको हमेशा ट्रेंड के स्ट्रक्चर को फॉलो करना पड़ेगा। ट्रेंड स्ट्रक्चर से मेरा मतलब क्या है कि जब मार्केट अप ट्रेंड में हो तो मार्केट जो है हायर टॉप्स हायर बॉटम्स बनाए, ये है अप ट्रेंड का स्ट्रक्चर। जब मार्केट डाउन ट्रेंड में हो तो लोअर टॉप्स लोअर बॉटम बनाए, ये है डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर। तो ये मार्केट जो है आपको इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करना पड़ेगा। तो जब market higher top higher bottom बना रहा है तो you should always think buy.
जब market lower top lower bottom बता रहा है, you should always think sell. उल्टा नहीं करना है, उल्टा नहीं करना है अपने को, अपने को मार्केट स्ट्रक्चर के साथ से साथ ही चलना है। इसके पीछे का रीजन क्या है, देखिए इसके पीछे का दो, दो इंपॉर्टेंट रीजन है। सबसे पहला, सबसे पहला कि अगर आप मार्केट स्ट्रक्चर को फॉलो करते हो तो हमेशा याद रखिएगा कि अगर आप जब ट्रेंड अप है और आप जब उस समय बाय करते हो तो जो प्रोबेबिलिटी है आपके सक्सेस की हमेशा अपने फेवर में रहती है। आपके सक्सेस होने की प्रोबेबिलिटी आप, आप अपने फेवर में रहती है। आप ये ट्राई करके देखो ना कई बार भी, कभी भी आपने अगर अभी अक्टूबर से लेकर लाइक अक्टूबर 23 से लेकर अक्टूबर एंड से लेकर अभी दिसंबर 23 हो गया, अगर एक बार भी आपने शॉर्ट करने की कोशिश की होगी तो आप बुचर्ड हो गए होगे, आपको हलाल कर दिया होगा मार्केट ने। तो क्योंकि मार्केट बहुत स्ट्रांग अप ट्रेंड में है और आप इस अप ट्रेंड में शॉर्ट करोगे तो शॉर्ट जो मूव्स होती है बहुत छोटी रहती है, बहुत छोटे समय के लिए रहती है और वो आपको फायदा नहीं देगी। तो हमेशा याद रखिएगा, जब आप ट्रेंड ट्रेडिंग करते हो, जब आप ट्रेंड फॉलोइंग करते हो, जब आप ट्रेंड के साथ ट्रेड करते हो, मार्केट स्ट्रक्चर के साथ ट्रेड करते हो, तो प्रोबेबिलिटी हमेशा आपके फेवर में रहती है। और इसका एक और फायदा ये है फ्रेंड्स कि अगर, अगर आपके, आपका, आपके पास कोई इंपरफेक्ट ट्रेड भी हो या आपकी कोई इंपरफेक्ट एंट्री भी हो, एक इंपरफेक्ट स्ट्रेटेजी भी हो, तो ट्रेंड अगर अप ट्रेंड है और इंपरफेक्ट स्ट्रेटेजी के वजह से आप अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहे हो तो आपकी ट्रेडिंग नेक्स्ट लेवल पे जा सकती है, आप गलत नहीं होगे। There is a very very thin possibility कि even if you trade with an imperfect strategy with the market trend, you will make money. There is a high probability. तो आप समझो कि जब बुल ट्रेंड होता है, जब स्ट्रॉन्ग मार्केट होता है, तो बिना कोई स्ट्रेटेजी फॉलो करे आप अच्छा पैसा बना सकते हो। लेकिन अगर आपके पास एक सोची समझी एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटेजी हो तो फिर आप सोचो क्या डिफरेंस हो सकता है। यही फर्क है सीख कर ट्रेड करने में और एक लेमन की तरह सीख ट्रेड करने में। तो ये दो बहुत बड़ी एडवांटेज है ट्रेंड ट्रेडिंग के साथ, ये दो बहुत बड़ी एडवांटेज है। तो यहां पर देखिए <clears throat> ये अप ट्रेंड चल रहा है, आप देखो ये अप ट्रेंड चल रहा है, प्राइस जो है हायर टॉप्स और हायर बॉटम बनाते हुए अप ट्रेंड कर रहे हैं। आपको क्या करना है, आपको सीधा सीधा अपनी एंट्री को टाइम करना है। क्या करना है, आपको लॉन्ग एंट्री, आपको लॉन्ग एंट्री टाइम करना है। कैसे करना है भाई, जब भी प्राइस सपोर्ट पे आए आप अपना थिंक बाइंग, जब भी प्राइस सपोर्ट पे आए थिंक बाइंग।
अभी आप अगर इस काउंटर ट्रेंड मूव को ट्रेड करने की कोशिश करोगे, अब यहां पर आप देखो क्यों मैं बोल रहा था, आप इस चीज को समझने की कोशिश करो कि देखिए इस पूरे मूव में यहां से जब मार्केट शुरू होता है, ये अक्टूबर का बॉटम है, और यहां से अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आप देखो जब मार्केट करेक्ट कर रहा है तो कितना रेड कैंडल्स कितने आ रहे हैं। तो यहां पर देखिए, यहां मार्केट करेक्ट करता है सिर्फ दो रेड कैंडल, यहां मार्केट करेक्ट करता है एक, एक रेड कैंडल भी नहीं है, यहां मार्केट करेक्ट कर रहा है दो रेड कैंडल, यहां मार्केट करेक्ट कर रहा है एक रेड कैंडल, यहां मार्केट करेक्ट कर रहा है एक रेड कैंडल। तो मतलब कि जो काउंटर ट्रेंड मूव है वो शॉर्ट लिव्ड है एक दो दिन के लिए, लेकिन विद द ट्रेंड मूव देखिए आप यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच दिन ऊपर, एक दो तीन, तीन दिन ऊपर, चार दिन ऊपर, फिर यहां पर करेक्शन एक दो तीन चार पांच दिन ऊपर। तो ऑलमोस्ट आप देखो कि अगर एक रेड कैंडल है तो उसके अगेंस्ट में तीन दिन अप है मार्केट, मतलब एक दिन अगर मार्केट गिर रहा है तो उसके अगेंस्ट में तीन दिन मार्केट बढ़ रहा है। तो आप जरा सोचो कि ये एक दिन में आप ट्रेड करोगे, इसी दिन एंट्री, इसी दिन एग्जिट, इसी दिन स्टॉप लॉस लगाओगे, और दूसरे दिन गैप अप खुलने का डर और आपकी जो प्रॉफिट्स आपने पहले दिन में बनाई वो आधी हो जाएगी। ये ये ज्यादा इफेक्टिव है ट्रेड करना कि ये वाला ज्यादा इफेक्टिव है विद द ट्रेंड? तो अगर आपके पास कोई आड़ू सिस्टम भी है, अगर आपके पास कोई आड़ू सिस्टम भी है, तब भी अगर आप विद द ट्रेंड एंट्री कर रहे हो तो आप फायदे में रहोगे। ये चीज मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बेसिक प्रिंसिपल है, पहला प्रिंसिपल है जो कि Price Action का है, trade with the trend. Market structure को हमेशा फॉलो करो, ओके, उसे मार्केट स्ट्रक्चर बोला जाता है। अब देखिए यहां पर डाउन ट्रेंड है, right, lower top lower bottom lower top lower bottom बनाते हुए जा रहा है, और जब भी देखिए हर एक स्विंग के बाद कोई स्विंग टूट रहा है, आप आराम से अपनी शॉर्ट पोजीशन जो है आप यहां पर बना सकते हो। और आप वही चीज देखो कि डाउनफॉल कैंडल जो गिर रही है वो कितनी है और उसके अगेंस्ट में जो कैंडल बढ़ रही है वो कितनी, रेशियो कितना कम है, यहां पर भी देखिए। तो ये मार्केट स्ट्रक्चर जो है वो डाउन ट्रेंड में है। तो डाउन ट्रेंड में आप अगर लॉन्ग का ट्रेड करने की कोशिश करोगे तो आपको फायदा नहीं होगा, आपको नुकसान होगा, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड डाउन है। आप काउंटर ट्रेंड ट्रेड करोगे तो आपको कभी भी फायदा नहीं होगा। ये डाउ थ्योरी का पहला प्रिंसिपल है, डाउ थ्योरी। डाउ थ्योरी एक बहुत ही घातक स्टडी है, ये घातक स्टडी बहुत ही सुपर्ब स्टडी है जिसे लोगों ने भुला दिया है, लोगों ने भुला दिया, इसके बारे में कोई बात ही नहीं करते।
आजकल इतने मॉडर्न चीजें आ गई हैं, algo, H F T, options, crypto, क्या क्या लोग बोलते हैं, लेकिन सबका base Charles Dow, father of technical analysis बोला जाता है। उन्होंने डाउ थ्योरी का इन्वेंशन किया था और वो कितने साल तक डाउ थ्योरी के बेसिस पे ट्रेड कर रहे थे और डाउ थ्योरी के बेसिस पे ट्रेड करके रिजल्ट्स उनको मिल रहा था। डाउ थ्योरी में सब कुछ आ जाता है, ट्रेंड आ जाता है, आपकी एंट्री एग्जिट आ जाती है, आपका ओवरऑल मार्केट ब्रेथ एनालिसिस आ जाता है, आपका ओवरऑल मार्केट सिनेरियो एनालिसिस आ जाता है, सब कुछ आ जाता है अगर आप ये डाउ थ्योरी को ठीक से समझ लो तो। तो ये this is market structure is a part of Dow theory. जब हम मार्केट स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हम एक तरह से डाउ थ्योरी की बात करते हैं और वो डाउ थ्योरी का एक हिस्सा है। तो सबसे पहला लेसन हम लोगों को मिल गया कि मार्केट स्ट्रक्चर जब तक इंटैक्ट है तब तक हमें मार्केट स्ट्रक्चर के डायरेक्शन में ट्रेड करना है। और देखिए ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, अब यहां पर देखिए नया हाई मार्केट नहीं बना पा रही है और अपने प्रीवियस स्विंग को तोड़ देती है, तो ये हो गया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कि भाई अब जो हायर हाइस का फॉर्मेशन था, यहां पर जो हायर हाइस का फॉर्मेशन था वो मार्केट नहीं बना पा रही है और ये स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। This is called break of structure. तो अब हमें यहां से फर्दर लॉन्ग नहीं करना है। भाई देखिए आप तो यहीं लॉन्ग करते हैं ना, यहां पर अगर प्राइस ऊपर की तरफ जाता तो आप लॉन्ग करते, तो यहां तो प्राइस ऊपर की तरफ जा ही नहीं, तो आप लॉन्ग नहीं करोगे। तो ये मार्केट स्ट्रक्चर ने आपको बता दिया कि भैया लॉन्ग का काम टाइम चला गया, अब तो या चुपचाप साइडवेज में बैठ जाओ या मार्केट को नीचे जाने दो, तब तुम नीचे की बात करना। तो this is called break of structure. Structure जो है वो ब्रेक हो गया। तो मार्केट स्ट्रक्चर के हिसाब से हमें ट्रेड करना है, ये पहला वाला। फ्रेंड देखिए, जैसे मैंने आपको बताया डाउ थ्योरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है। हम लोगों का एक advance level price action programme हम लोगों ने लास्ट वीक लॉन्च किया है और ये बहुत ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही बहुत ही एडवांस, जैसे मैंने कहा कि एडवांस लेवल का price action का प्रोग्राम है जिसपे हम price action को एक नेक्स्ट लेवल पर डिस्कस करते हैं आपके साथ। यहां पर हम आपके साथ देखिए advance support and resistance technique के बारे में बात करते हैं। Support and resistance technique advance level पे बात करेंगे। हम यहां पर आपके साथ बात करेंगे मूविंग एवरेजेस को कैसे प्रो की तरह यूज कर सकते हो। मूविंग एवरेजेस में कुछ ऐसे कंसेप्ट है जैसे हम्प है, सॉसर है, कोमा है, स्लोप है, सीक्वेंस है, इस तरह के जो इस तरह के जो कंसेप्ट हैं यहां पर हम लोगों ने मूविंग एवरेज के बारे में डिस्कस किया है। मूविंग एवरेज क्रॉसओवर, जो क्रॉसओवर होता है ना वो मूविंग एवरेज नहीं होता है, वो सिग्नल नहीं है, राइट। उसके बाद हम यहाँ पर मॉडर्न डे डाउ थ्योरी देखिए, डाउ थ्योरी को आप कैसे, अभी मैं जैसे डाउ थ्योरी की पेश में बात कर रहा था, डाउ थ्योरी को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो अपने ट्रेडिंग में, राइट, किस तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हो प्रैक्टिकली, उसके बारे में बात की है। साथ में candlestick analysis, advance candlestick analysis, candlestick को एक दूसरा तरीका, डिफरेंट तरीका अप्रोच करने का, इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया है। और साथ ही साथ इसमें हम लोगों ने ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी आपके साथ डिस्कस की है, ब्रेकआउट ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है, पुल बैक ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है, किस तरह से आप पैटर्न्स जो cup and handle, head and shoulder, triangle, rectangle, इनको किस तरह से आप यूज करोगे अपनी ट्रेडिंग में, वो सब हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया। तो अगर आप ये प्रोग्राम लेना चाहते हो तो आप हमारी वेबसाइट पे या मोबाइल ऐप पे आप डाउनलोड करके प्रोग्राम को एनरोल कर लो। अभी ये प्रोग्राम जो है डिस्काउंट में है, थोड़े दिन के बाद हम इस प्रोग्राम की प्राइस जो है वो रीसेट कर देंगे।
नेक्स्ट देखिए, अंडरस्टैंडिंग स्मार्ट मनी ट्रैप्स और अवॉइडिंग इट, दोनों चीज। पहले तो हम आपको बताएंगे स्मार्ट मनी ट्रैप क्या होता है, उसके बाद उसको हम बताएंगे कैसे अवॉइड करना। तो पहला ज्ञान हमें मिल गया कि हमें मार्केट स्ट्रक्चर के, स्ट्रक्चर के साथ काम करना है। दूसरा कि अगर हमें ट्रैप किया जाता है, अगर स्मार्ट मनी के थ्रू अगर हम ट्रैप हो जाते हैं या ऐसा कोई हमें ट्रैपिंग price action मिलता है तो हम उससे कैसे बचे। तो पहले देखिए, पहले ये समझना होता है ट्रैप कहां पर आता है, पहले ये समझिए। ट्रैप हमेशा आएगा एक एक्सटेंडेड मूव के बाद। एक एक्सटेंडेड मूव जब हो चुका होगा ट्रेंड में, एक बड़ा मूव जब हो चुका होगा, जब स्टॉक जो है अपने बॉटम से 30-40, जो बड़े लार्ज कैप स्टॉक्स होते हैं वो अपने बॉटम से 30-40% बढ़ चुके होंगे, या जो mid cap small cap stocks होते हैं जो अपने बॉटम से कम से कम साठ से 70% बढ़ चुके होंगे, उसके बाद उस समय के बाद ट्रैप आता है, राइट। क्योंकि उस समय के जब इतना मूवमेंट आ जाता है ना इन टाइप ऑफ इन स्टॉक्स में, उसके बाद वो मीडिया की नज़र में आता है, उसके बाद वो नॉर्मल जो है लेमैन लोग जो है जिन्हें Technical Analysis नहीं आती है वो उनके बारे में बात करना शुरू करते हैं, न्यूज़पेपर में आता है, लोग ट्विटर पे फेसबुक पे सब जगह इन स्टॉक्स की बात करना शुरू कर देते हैं जब वो मूव दे चुका होता है। तो जब वो एक स्ट्रांग मूव दे चुका होता है उसके बाद देखो यहां पर आपको ट्रैप मिलता है। अब ये यही है ट्रैप, देखो ये ट्रैप है। क्या हुआ भाई, आपने तो बोला सर लास्ट लास्ट वाले सेक्शन में आपने बोला कि मार्केट स्ट्रक्चर फॉलो करो, हम तो मार्केट स्ट्रक्चर फॉलो कर रहे थे, higher top higher bottom higher top higher bottom बना, यहाँ तो ब्रेकआउट हुआ सर, हमने यहाँ पर तो एंट्री कर ली आपके मार्केट स्ट्रक्चर के हिसाब से। अब क्या हुआ, ट्रैप हो गया। तो यहां पर सर गलती हो गई क्या? नहीं, गलती नहीं हुई। यहां पर क्या हुआ, यहां पर आपको ट्रैप कर लिया गया, क्योंकि यहां पर मूव जो है ऑलरेडी आप देखो नीचे से करीबन 960 से ये मूव शुरू हुई थी और ऑलमोस्ट 1320 के आसपास मूव जा चुकी है, तो नीचे से कम से कम 40 से 50% मूव बढ़ चुकी है। अब यहां पर ये यहां पर इन्होंने ट्रैप किया। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये ट्रैप है, या आपको कैसे पता चलेगा कि आप यहां फंस गए? और अगर आपको पता चल जाता है तो आपको क्या करना है? नंबर वन, भाई सबसे पहले मार्केट स्ट्रक्चर को देखो, मार्केट स्ट्रक्चर क्या इंटैक्ट है, यहां पर देखो आप ध्यान से देखो, ये ब्रेकआउट हुआ। अभी हम लोगों को नहीं पता ये ब्रेकआउट हुआ, ये ट्रैप है कि क्या है, अभी हम लोगों को नहीं पता। हम क्या करते हैं, सीधा सीधा मार्केट स्ट्रक्चर फॉलो करते हैं, higher top higher bottom higher top higher bottom higher top higher bottom बनाते हुए जा रहा है। अब यहां पर देखो ये नीचे गिर के यहां पर मार्केट स्ट्रक्चर को खराब कर देता है, ब्रेक हो जाता है मार्केट स्ट्रक्चर।
Break of market structure. Market structure यहां पर ब्रेक हो गया तो आपको यहां पर एग्जिट कर जाना है। सीधे सीधे हिंदी भाषा में समझ लो, इसके आगे अपना दिमाग नहीं लगाने का है। क्यों टूटा, क्या हुआ, किस रीजन से टूटा, फंडामेंटल देख लेते हैं, राइट। बड़े टाइम फ्रेम पे कैसा दिखता है वो देख लेते हैं, वो फिर वो दुनियादारी है ना आपके दिमाग में चलना शुरू हो जाती है, उतना दिमाग अपने को नहीं लगाना। ब्रेकआउट हुआ, सस्टेन नहीं किया, मार्केट स्ट्रक्चर खराब हुआ, निकल जाओ, ये ट्रैप है, निकल जाओ, ये ट्रैप है। बहुत नीचे से ये मूव ऊपर की तरफ आई, ब्रेकआउट हो गया, ऑलराइट। ब्रेकआउट होने तक आपको पता नहीं चलेगा ट्रैप है कि नहीं है। ब्रेकआउट हुआ, आपने एंट्री करी, बढ़िया है, मार्केट स्ट्रक्चर टूटता है, ब्रेकआउट सस्टेन नहीं कर पाता, निकल जाओ, ट्रैप है, सीधी सीधी बात है। अगर आप यहां पर निकल गए तो आप समझदार हो। यहां पर कितना लॉस होगा, मैक्सिमम दो परसेंट का, मैक्सिमम दो परसेंट का। लेकिन अगर आप यहां नहीं निकलते हैं और इसके पीछे रोते रहते हैं कि हाय रे मैं फंस गया, हाय रे मैं फंस गया, तो यहां पर नहीं निकलोगे आप, आप सीधा यहां निकलोगे। यहां पर आप बारह सौ अस्सी पे निकल रहे थे, ब्रेक ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर, यहां नहीं निकले तो यहां पर निकलोगे ग्यारह सौ पे, गारंटी लिख के ले लो। तो जैसे ही आपको पता चले कि ब्रेकआउट सस्टेन नहीं कर रहा है, जैसे ही आपको पता चले मार्केट स्ट्रक्चर खराब हो गया है, जैसे ही आपको भनक पड़े कि भाई ये तो बहुत बड़ा मूव था, मैं ट्रैप हो गया हूं, तुरंत एग्जिट कर लो। कैपिटल रहेगा ना तो दूसरे दिन ट्रेड कर पाओगे। कैपिटल अगर इसी में खो दोगे, इसी में गवा दोगे तो ट्रेड करने लायक भी नहीं रहोगे। मैं हमेशा अपने मेंटीज को एक ही बात बोलता हूं कि मार्केट हमेशा रहेगा, लेकिन अगर एक बार आपने कैपिटल खो दी तो वो आपको मेंटली भी बहुत डिस्टर्ब करेगा और आपकी हिम्मत नहीं होगी वापस मार्केट एंटर करने की। तो सबसे पहले the most important thing is capital preservation. गलती समझ में आ रही है, no second thought, just exit. भूल हो गई, एग्जिट एग्जिट एग्जिट। बाद में सोचेंगे, बाद में एनालाइज करेंगे क्या भूल हुआ नहीं हुआ। भाई यहां पर साफ साफ दिख रहा मार्केट स्ट्रक्चर टूट गया, निकल जाओ। This is the way of avoiding, avoiding नहीं, basically reacting to the smart money trap, right. तो यहां पर पता लगाना बहुत मुश्किल है। एक्चुअली देखिए, यहां पता लगाना बहुत मुश्किल है कि whether it was a trap और it was a genuine breakout. ये होने के बाद पता चलता है, ये होने के बाद पता चलता है। तो अगर हमें पता चल गया होने के बाद, तो मैं क्यों बैठूंगा भाई इसको लेकर, राइट। अब देखो कैंडल स्टिक्स की हम लोगों ने बात करी, यहां पर देखो कैंडल स्टिक, भाई यहां पर हमने देखा कि बहुत अच्छा खासा मूव हो चुका है, नीचे से एक अच्छा मूव हम लोगों को मिल चुका है। ये तो बॉटम बहुत नीचे है ना, यहां से नीचे से क्या प्राइस से हमें मूव मिला, करीबन तीन हजार चालीस से हमें एक मूव मिल चुका है और ये मूव जो है छत्तीस सौ अस्सी तक मूव जाता है। तो बहुत स्ट्रांग मूव हमें पहले ऑलरेडी मिल चुका है, लार्ज कैप स्टॉक है। अब यहां पर ये बड़ा शूटिंग स्टार बन रहा है, ब्रेकआउट हो गया लेकिन सस्टेन नहीं कर पा रहा है, बड़ा शूटिंग स्टार बन रहा है, उसके बाद फॉलो थ्रू हो रहा है भाई एक बड़ा बेयर कैंडल के साथ, उसके बाद ये गैप डाउन हो गया। अब आपको और क्या चाहिए भाई? आपने तो यहां एंट्री करी थी ब्रेकआउट पे, यहां पर आपने ब्रेकआउट पे एंट्री करी थी, राइट, और यहां पर गैप डाउन हो गया, तो इसका मतलब क्या है ये आपको बता रहा है भाई, ये है यहां पर ये जो गैप डाउन हो गया इसे सेलर्स गैप बोलते हैं। गैप जो होता है बहुत तरह का होता है, सेलर सेलर्स गैप, वो एडवांस Price Action टेक्निक है ना, उसमें गैप के ऊपर हम लोगों ने रगड़ के बात करी है। कितने तरह के गैप होते हैं, बायर्स गैप होते हैं, सेलर्स गैप होते हैं, क्लाइमैक्स गैप होता है, एग्जॉशन गैप होता है, कितने तरह के गैप्स होते हैं उसके ऊपर डिटेल में बात करी गई है उस प्रोग्राम में, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। तो ये आपका एग्जिट सिग्नल है। कितने परसेंट का लॉस हुआ, यहां पर आपने एंट्री करी, यहां पर एग्जिट कर गया, not even two percent, not even two percent. लेकिन अगर आप यहां एग्जिट नहीं करते तो आप गारंटी में बोल रहा हूं आप यहां पर एग्जिट करते, तो ट्रैप हो गए, निकल जाओ। मार्केट ने आपको ट्रैप कर लिया, निकल जाओ। This is the only way to avoid the trap. तीसरा होता है अंडरस्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन, जहां पर ऑर्डर ब्लॉक, ऑर्डर ब्लॉक किसको बोला जाता है? ऑर्डर ब्लॉक बोला जाता है जहां पर बड़े प्लेयर्स जो होते हैं, जो बड़े प्लेयर्स होते हैं जैसे कि एचएनआई हुए, म्यूचुअल फंड्स हुए, या कोई बड़ा इन्वेस्टर होता है, जो वहां पर अपनी इनिशियल एंट्री मारता है, उनकी पहली एंट्री एक लेवल पे होती है, भाई उसको खरीदना है ना कहीं पर, वो वहां पर अपनी इनिशियल एंट्री मारता है। और जो इनिशियल एंट्री जब वो मारता है तो एक बार प्राइस बहुत जबरदस्त छलांग मारती है, बहुत जबरदस्त, बहुत स्ट्रांग छलांग मारती है। और उसके बाद उसके साथ साथ क्या होता है ना, बहुत सारे लोग एंट्री मार जाते हैं, क्योंकि अगर एक दिन में कोई कैंडल अगर दस परसेंट बढ़ गया तो आप तो बोलोगे वो तो पूरा न्यूज़ में आ जाएगा, आजकल तो इतने स्कैनर्स हैं, सब जगह न्यूज़ में आ जाएगा, तो बहुत सारे लोग उसमें आ जाएंगे, बहुत सारे लोग साथ में ट्रैप हो जाएंगे। तो फिर क्या होगा ना, वो वहां पर स्मार्ट मनी जो है अपना थोड़ा सा तिक्रम लगाएगा, उसका जो फंड मैनेजर है वो क्या करेगा, अगर उसने एक लाख खरीदे हैं तो वो थोड़ा सा वहां बेचेगा, प्राइस को नीचे लाएगा, बहुत जन निकलेंगे, वो वापस वहां पर खरीदेगा। तो ऑर्डर ब्लॉक लेवल क्या होता है? ऑर्डर ब्लॉक लेवल भाई सपोर्ट, वो सपोर्ट जोन, वो डिमांड जोन जहां पर ऑर्डर ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ है, वो एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन होता है। याद रखिएगा, सपोर्ट और Support Resistance तो आप बहुत लेवल पे बनाओगे, लेकिन एक ऑर्डर ब्लॉक वाला Support Resistance अगर आपको मिल जाए तो एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन होता है। ये मैं दिखाता हूं क्या होता है ऑर्डर ब्लॉक लेवल। देखिए यहां पर ये बड़ा स्टॉक है, टाइटन कंपनी, टाइटन कंपनी। यहां पर देखिए दो तीन सेशन में मूव देखिए, more than ten percent move. Large cap stocks, large cap stock ten percent move, right. यहां पर ये लार्ज कैप स्टॉक में दस परसेंट मूव, दस से ज्यादा परसेंट का मूव है। फिर यहां पर देखिए ये, ये जो ऑर्डर, ये जो कैंडल है, ये वाला जो कैंडल है, ये किसने बनाया है इतना बड़ा candle? Look at this candle, अब ठीक से देखो, मजेदार चीज है।
थोड़ा बड़ा करता हूं, समझने में आसानी होगी। पहले तो ये कैंडल देखिए, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल। उसके बाद यहां पर देखिए ये कैंडल, तीन दिन लगातार, तीन दिन लगातार जबरदस्त बाइंग हुई है, ताबड़तोड़ बाइंग। ये बड़ा कैंडल किसने बनाया? इतना बड़ा कैंडल आपकी और हमारी पूंजी है नहीं कि हम इस तरह का मूवमेंट लेके आए। दस बारह पंद्रह परसेंट का मूवमेंट हम नहीं लेके आ सकते। ये कोई बड़े पैसे वाले ने, बड़ा म्यूचुअल फंड, बड़ा एफ आई, बड़ा D I, whatever it is, किसी ने बड़ा ऑर्डर यहां पर दिया है, ऑर्डर ब्लॉक जिसे बोलते हैं, बड़ा एक ब्लॉक ऑर्डर यहां पर एग्जीक्यूट हुआ है। इसको देखकर बहुत सारे लोग कूदेंगे, बहुत सारे लोग कूदेंगे। तो अब ये, ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, अगर इसने यहां पर भाई दस लाख शेयर खरीदे हैं तो ये क्या करेगा, इस जगह पर जब बाकी लोग घुस जाएंगे ये यहां पर दो लाख शेयर बेचना शुरू करेगा। तो ये जब दो लाख शेयर बेचना शुरू करेगा तो मार्केट थोड़ा सा नीचे आएगा। अब ये महाराज जिसने यहां खरीदा वो डर के बेचेगा, ये जो खरीदा ये वो डर के बेचेगा, ये जो खरीदा वो डर के बेचेगा, और फाइनली क्या है कि प्राइस जो है वापस अपने इस लेवल पे आएगी। और जैसे ही प्राइस इस लेवल पे आए, आप समझ के रखना कि ये जो सपोर्ट का लेवल है ये बहुत स्ट्रांग लेवल है, क्योंकि ये ऑर्डर ब्लॉक लेवल था। किसी बड़े प्लेयर ने अगर यहां पर दस लाख शेयर खरीदे हैं तो इस लेवल के नीचे वो प्राइस को जाने नहीं देगा। There is a very very remote chance, there is a very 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 what to say rare chance कि इस लेवल के नीचे प्राइस वापस जाएगी, क्योंकि इसने छोटा मोटा लॉट यहां पर नहीं खरीदा है, इसने छोटा मोटा ऑर्डर यहां पंच नहीं किया है, इसने बड़ा मोटा ऑर्डर यहां पंच किया है। तो यहां से प्राइस जाने का, नीचे जाने का probability is very very low. ये होता है order block support level, right. और उसके बाद आप देखो कि प्राइस किस तरह से सर्राटे से ऊपर जाती है बिना सांस लिए। और ये चार्ट मैंने नहीं बनाए हैं भैया, ये चार्ट मैंने नहीं बनाए, मार्केट में बनाए हुए चार्ट है, ऐसा हो चुका है, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। ये पावर पॉइंट आपको मिल सकती है। पावर पॉइंट लेने के लिए क्या करना है आपको, थोड़ा सा मेहनत अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने कोलीग्स के साथ, अपने किटी पार्टी ग्रुप में ये वीडियो शेयर कर दीजिए, राइट। व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, कहीं पर भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए। और शेयर करके हमें एक स्क्रीनशॉट भेजिए इस नंबर पे nine seven four eight one seven double three double three.
एक स्क्रीनशॉट भेज दीजिए कि सर हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया है। तो हमारा जो बंदा ये नंबर लेके बैठा है वो आपको इसकी पावर पॉइंट दे देगा या आपको लिंक दे देगा जहां से आप ये पावर पॉइंट डाउनलोड कर सकते हो। मजे से रखो और देखो। बहुत सारे ग्रुप में हो यार, मुझे पता है, मतलब मत सोचो कि कहां शेयर करना है। कितने ग्रुप में हो स्टॉक मार्केट के ग्रुप में मुझे पता है, कितने free call and call tip के ग्रुप में हो मुझे पता है। भाई किटी पार्टी का ग्रुप है, कोलिग का ग्रुप है, ऑफिस का ग्रुप है, शेयर करो, राइट। जो स्टॉक मार्केट सीखने में इंटरेस्टेड है, सीख कर ट्रेड करने में इंटरेस्टेड है, सीरियस है, उनके साथ हमारी चर्चा कर दो, राइट। फिर हम आपको ये प्रेजेंटेशन दे देंगे। प्रेजेंटेशन लो, रखो, समझो, और फिर मजा अलग है सर, सीख कर ट्रेड करने का मजा अलग है, मैं बोल नहीं सकता आपको। तो ये है ऑर्डर ब्लॉक लेवल, समझ में आ रहा है भाई। कभी भी कोई भी बड़ा प्लेयर अपने लेवल जहां पर उसने बड़ा ऑर्डर एग्जीक्यूट किया है उसके नीचे प्राइस को ले लेके नहीं जाने देगा। एक साइकोलॉजी समझो आप, कोई भी Price Action बन रहा है, कोई भी Price Action डेवलप हो रहा है, उसके पीछे की साइकोलॉजी समझो, उसके पीछे की थॉट प्रोसेस समझो, तो Technical Analysis का अप्रोच बहुत सिंपल हो जाएगा, स्टॉक मार्केट का अप्रोच बहुत सिंपल हो जाएगा, राइट। देखिए ऑर्डर ब्लॉक, अभी भाई किसी ने यहां पर बड़ा ऑर्डर बेचा, लुक एट द मूव, कितनी जबरदस्त तरीके से नीचे गया, लुक एट दिस मूव, कितनी जबरदस्त तरीके से नीचे गया। तो किसी ने यहां बेचा है सर, बड़ा बड़ा बेचा है, एक बड़ा बड़ा ऑर्डर यहां बिका है किसी का, फिर प्राइस यहां से ऊपर आती है, तो भाई किसी ने यहां पर अगर शॉर्ट किया है या किसी ने अगर यहां पर माल बेचा है तो there is a very very remote chance कि इसके ऊपर प्राइस वो जाने देगा, किसी हालत में जाने नहीं देगा। देखिए यहां पर हुआ ट्रैप, वापस आपको ट्रैप दिखाई दे रहा है। हो हल्ला मच जाएगा इंटरनेट पे कि चार साल पुराना रेजिस्टेंस टूट गया, चार साल पुराना रेजिस्टेंस टूट गया, राइट। ये ऐसा होता है और ये हो हल्ला मचा देंगे मीडिया वाले। वो सुंदर कन्या आएगी आपके पास, जैसे मैं बहुत बार बोलता हूं, सुंदर कन्या आएगी टीवी पे, बोलेगी there has been exclusively super breakout, right, और आप बहक जाओगे, ये यार इतनी सुंदर कन्या ये झूठ नहीं बोलेगी, चल ले लेता हूं, तेरे लिए तो जान भी हाजिर है, दो चार लाख रुपए क्या है, ले। जैसे ही आपने दो चार लाख रुपए, वो आपकी, उसको तो आपकी जान चाहिए नहीं, उसे वो दो चार लाख रुपए चाहिए। जैसे ही आपने यहां पर अपना ऑर्डर पंच किया, राइट, तो भैया ऐसा है कि कोई अगर आपको बोले कि माउंट फिजी से गंगा जल निकल रहा है, जापान में माउंट फिजी है, कोई आपको बोले उसमें से गंगा जल निकल रहा है, तो मान लेना। लेकिन मीडिया में जो लोग बैठे हैं, जो सुंदर कन्या बैठी है, जो कन्हैया बैठे हैं सूट बूट में टाई पहनकर, उनकी बात कभी मत मानना, हमेशा नुकसान में रहोगे।
राइट। तो ये देखिए ऑर्डर ब्लॉक, बड़ा ऑर्डर है, यहां पर किसी ने शॉर्ट किया, यहां पर किसी ने शॉर्ट किया, बड़ा ऑर्डर है। ये बंदा आपको इसके ऊपर प्राइस ले जाने देगा ही नहीं, there is a high chance, और इतने छोटे ड्यूरेशन में तो ले जाने देगा ही नहीं। Look at this what happened. Order block कैसे पता करेंगे आप, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए यहां स्पीड देखिए प्राइस की, एक दो तीन सेशन में धड़ाके से पांच सात दस परसेंट बीस परसेंट प्राइस गिर रहा है, एक दो तीन सेशन में इतनी स्पीड में प्राइस गिर रहा है। अगर कोई बड़ा प्लेयर या बड़ा लॉट या बड़ा चंक नहीं बिकता तो इस तरह से प्राइस नहीं गिरता। अगर उनको होल्ड करना है तो इस तरह से प्राइस नहीं गिरेगा। सेंसिबल कॉमन सेंस है और कुछ नहीं। तो किसी बड़े प्लेयर ने बेचा है, सीधी सीधी बात है, और वो एक बार में नहीं बेच पाएगा, राइट। अगर उसने दस लाख शेयर खरीदे हैं तो यहां पर पांच बेचेगा, यहां पर तीन बेचेगा, यहां पर दो बेचेगा, ऐसे बेचेगा। तो एक बार में नहीं बेच पाएगा वो, क्योंकि भाई लिमिटेशंस है। तो इसीलिए वो प्राइस को बार बार क्या करता है ना, ऊपर लेके आता है। यहां पांच बेचा ना, फिर यहां दो खरीद लेगा, फिर प्राइस ऊपर आएगी तो यहां पर अब फिर यहां पर बेचेगा, फिर यहां पर प्राइस थोड़ा बहुत खरीद के ऊपर ले आएगा, फिर यहां से बेचेगा, इस तरह से होता है। तो this is just the chemistry of price, this is how price works, as simple as that. Okay, next देखिए अंडरस्टैंडिंग एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया। ये भी एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया क्या होते हैं चार्ट्स पे? ट्रेंड चेंज होने के पहले, ट्रेंड चेंज होने के पहले प्राइस एक्यूमुलेशन में जाती है या डिस्ट्रीब्यूशन में जाती है। मतलब कि प्राइस ऐसे ऊपर जा रही है, फिर वो प्राइस ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन में जाती है, फिर नीचे आती है, फिर थोड़ा प्राइस वेट करती है, ऐसे ऊपर जाती है। तो ये एरिया जो होता है वो होता है डिस्ट्रीब्यूशन एरिया, ये एरिया जो होता है वो होता है एक्यूमुलेशन एरिया। अब जनरली क्या होता है ना कि ये एरिया एक्यूमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन एरिया जो होता है ये ट्रिकी एरिया होता है, राइट। कभी कभी क्या होता है कि प्राइस ऐसे जाती है, एक्यूमुलेशन ये डिस्ट्रीब्यूशन कर रही है, तो अपने को लगता है प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन कर रही है, और कई बार ऐसे ऊपर चला जाता है प्राइस, ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन कर रही है फिर ऐसे ऊपर चला जाता है। कई बार प्राइस जब ऐसे नीचे आती है तो अपने को लग रहा है प्राइस जो है एक्यूमुलेशन हो रहा है, फिर नीचे चला जाता है। तो एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया बेसिकली वो एरिया होती है जहां से प्राइस मूवमेंट करती है। अब यहां पर हम कैसे पहचाने कि कौन सा एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया जो है प्राइस को मोड़ेगा, रिवर्स करेगा, और कौन सा एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया है जो प्राइस को कंटिन्यू करेगा। इसका भी तरीका मैं आपको बताऊंगा, और क्या हमें इस एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन एरिया पे ट्रेड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, यह भी मैं आपको बताऊंगा। आइए देखते हैं क्या।
तो यहां पर देखिए, इस चार्ट पे आप देखो कि मैंने अलग-अलग एरिया, ये अप ट्रेंड में मैंने अलग-अलग एरिया हाईलाइट करके रखे हैं। ये देखिए, मूव के बाद, मूव के बाद, मूव के बाद, मूव के बाद, मूव के बाद। अब इस एरिया में, ये बड़े वाले एरिया में और इन छोटे वाले एरिया में आपको कुछ डिफरेंस दिखाई दे रहा है। क्या डिफरेंस है? सबसे पहले ये जो ट्रेंड, ये जो करेक्शन है, ये बहुत शॉर्ट लिव्ड है, राइट? ये बहुत शॉर्ट लिव्ड है। मैक्सिमम जो है फोर वीक्स, मैक्सिमम जो होता है फोर वीक्स का। लेकिन ये वाला जो करेक्शन है ये बड़ा करेक्शन है। यहां पर प्राइस की वॉलेटिलिटी भी बढ़ गई है। यहां पर प्राइस की वॉलेटिलिटी उतनी नहीं बढ़ी, प्राइस टाइट है। तो अगर प्राइस कंटिन्यू कर रहा है, एक्यूमुलेशन जोन या जो कंसोलिडेशन जोन छोटा है, प्राइस की वॉलेटिलिटी कम है, तो इसका मतलब वो कंटिन्यूएशन है। अगर जोन बड़ा है, वाइड है, इसका मतलब प्राइस की वॉलेटिलिटी ज्यादा है, तो इसका मतलब there is a chance of reversal. अब आप बोलोगे कि पता कैसे चले या हमें ट्रेड कैसे करना है। मैंने क्या कहा आपको, ट्रेड करना है ब्रेकआउट के बाद, एक्यूमुलेशन जोन के अंडर ट्रेड नहीं करना है। एक्यूमुलेशन जोन से बाहर निकले कैंडल जब हमें ट्रेड करना है। बस दोनों जो आपकी उलझने थी मैंने सब सुलझा दी, राइट। देखिए डाउन ट्रेंड में भी भाई ये जो ट्रेंड के साथ है इसकी साइज छोटी है और इसमें कैंडल इतने वोलेटाइल नहीं है, लेकिन ये जो ट्रेंड के अगेंस्ट में बड़ा जो बड़ा जो जिससे एक्यूमुलेशन बड़ा होता है वो आप देखो इसकी साइज बड़ी है, इसमें वोलेटिलिटी ज्यादा है ये ट्रेंड को। तो अपने को जब ब्रेकआउट मिलता है, जब ब्रेकआउट मिलता है, जब जोन से ब्रेकआउट मिलता है तब हमें ट्रेड करना है, राइट। अब सेकंड कि सर क्या हम इस जोन के अंदर ट्रेड कर सकते हैं? हमें तो पता है ना सर कि ये जो है एक्यूमुलेशन हो रहा है। बहुत लोग पूछते हैं और हमारे प्रोग्राम में भी बहुत लोग, मेंटरशिप प्रोग्राम में भी बहुत लोग पूछते हैं कि सर ये तो एक्यूमुलेशन हो रहा है, अल्टीमेटली यहां से ब्रेकआउट होगा, तो क्या हम इस एरिया में ट्रेड कर सकते हैं क्या? देखिए यहां ये जो एक्यूमुलेशन जोन है ये कितने दिन का है? 300 डेज, 300 डेज। भाई पैसे की कोई टाइम वैल्यू भी होती है। अगर आप इस एक्यूमुलेशन जोन में 300 दिन के लिए अपना पैसा डाल के छोड़ दोगे तो क्या फायदा? कुछ ऐसे स्टॉक को ट्रेड करो जो ऑलरेडी ब्रेकआउट हुआ हुआ है। तो अगर आप इसको ब्रेकआउट के बाद ट्रेड करोगे, अगर आप इसको ब्रेकआउट के बाद ट्रेड करते हो ईयर, तो आपका फायदा अगर लेकिन अगर आप ये एक्यूमुलेशन जोन में कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, टाइम वैल्यू खराब कर। तो सोचा भैया एफडी में डाल दो, कम से कम सात परसेंट ब्याज तो मिलेगा। एफडी में डाल दो, ये समझ के रखो कि आपने एक्यूमुलेशन जोन में खरीद लिया, जब ब्रेकआउट हो तो एफडी निकाल के इसमें पैसे डाल देना। तीन सौ दिन के लिए अपना पैसा इस एक्यूमुलेशन जोन में क्यों क्यों जाया करोगे? तो हमें ट्रेड करना है आफ्टर द ब्रेकआउट. देखिए वैसे डिस्ट्रीब्यूशन जोन, ये तीन सौ दिन का डिस्ट्रीब्यूशन जोन है ये भी। पर सर हमें तो पता है डिस्ट्रीब्यूशन जोन बन रहा है, तो क्या हम इसे शॉर्ट कर दे? अल्टीमेटली तो ये जाएगा ही, हमें पता है। और जितना, और बहुत लोगों ने बोला कि जितना बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन जोन, जितना बड़ा एक्यूमुलेशन जोन, उतना बड़ा मूव, रिजल्टिंग मूव उतना ही बड़ा होगा होगा लेकिन आपको कब पता चलेगा कि डिस्ट्रीब्यूशन जोन या एक्यूमुलेशन जोन खत्म हो गया है? ये तो ब्रेकआउट के बाद ही पता चलेगा। तो जब ये डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है, जब ये एक्यूमुलेशन कर रहा है, उस समय आप क्यों आतुर है पोजीशन बनाने के लिए? एक बार ब्रेकआउट हो जाने दीजिए, उसके बाद पोजीशन बनाइए। Price action टेक्निक है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप, जैसे मैंने कहा ना कि नमक डाल दो तो स्वाद बढ़ जाएगा, सीक्रेट मसाला डाल दो स्वाद बढ़ जाएगा। फ्रेंड्स आगे बढ़े उससे पहले देखिए, जैसे मैंने आपके साथ चर्चा किया, ये हमारे कुछ मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम के जो मेंटीज हैं उनके कुछ रिजल्ट्स हैं। देखिए यहाँ पर विप्रो में सिक्स लाख फोर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट, जुबिलेंट फार्मा में फोर लाख एटीन थाउजेंड का प्रॉफिट, और इन्होंने जो कि इस साल का प्रॉफिट यहाँ बताया है करीबन नौ लाख साढ़े नौ लाख का profit on a capital of like thirty lakhs, twenty five lakhs. तो आप रिजल्ट निकाल लीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए कई और जो ये प्रॉफिट यहाँ पर दिखाए हैं। तो ये मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम है फ्रेंड्स। मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम क्या है? ये हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है। मेंटरशिप प्रोग्राम में 120 घंटे की हम लोग इंटेंसिव, जिसे बोलते हैं इंटेंसिव इमर्सिव लर्निंग होती है price action के ऊपर, मोमेंटम के ऊपर, मार्केट ब्रेथ एनालिसिस के ऊपर, और हमारा जो स्ट्रैटेजी मॉड्यूल है, ये जो जितने भी प्रॉफिट्स आपको दिख रहे हैं ना, ये हमारे स्ट्रैटेजी मॉड्यूल्स को फॉलो करके होते हैं, राइट। तो तीन तरह के स्ट्रैटेजी होती है। एक शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजी होती है जहां पर दो से पाँच दिन की होल्डिंग होती है, एक लॉन्ग टर्म, एक मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी होती है जहां पर बीस से पच्चीस दिन की होल्डिंग होती है, एक लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी होती है जहां पर कई क्वार्टर की होल्डिंग होती है। तो इन सब strategies में कैसे एंट्री, कैसे एग्जिट, कैसे स्टॉप लॉस, कैसे ट्रेलिंग करना है, ये सब कुछ हम आपको इस प्रोग्राम में बताते हैं। साथ ही साथ इन सब इन सब strategies के जितने स्कैनर्स हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। आपके साथ हमारी लाइव मीटिंग होती है, राइट, जहां पर आप अपने डाउट्स, अपने क्वेरीज, जो आपको कोई डिस्कशन करना है वो आप हमारे साथ कर सकते हो। एक हमारा कम्युनिटी है यहाँ पर जहाँ पर आप लाइक माइंडेड अपने ट्रेडर्स के साथ आप कम्युनिकेट कर सकते हो। वहाँ पर भी बहुत सारे चार्ट्स, बहुत सारे ब्रेनस्टॉर्मिंग, बहुत चीज़ वहाँ पर भी शेयर होता है जो कि आप वहाँ पर भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये जो मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम है एक कंप्लीट Technical Analysis प्रोग्राम है। If you really want to become a trader, और अगर आप सीरियसली स्टॉक मार्केट को परस्यू करना चाहते हो, सीरियसली स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना चाहते हो, सीख कर ट्रेड करना चाहते हो, then this program is will is gonna definitely help you, right. Hindi English दोनों में है ये प्रोग्राम। और इसमें इस प्रोग्राम में फ्रेंड्स दिक्कत ये आती है ना कि आ, लोग सोचते ना कि अगर आप कोई Technical Analysis का प्रोग्राम ले लेते हो, कोई ट्रेडिंग का प्रोग्राम ले लेते हो तो बस हो गया, राइट, अब तो आपके पैसे बनेंगे, ऐसा नहीं है। और खासकर मेरे साथ तो ऐसा है ही नहीं। अगर आप प्रोग्राम ले रहे हो तो आप ये मत सोचना कि मैं आपको कोई जादू की झड़ी या कोई मैजिक कैप्सूल या कोई जादू की झप्पी दे दूंगा जिसे प्रोग्राम लेते ही आपका पैसा बनना शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आप दिन में दो घंटे, two hours a day, right, अगर आप दिन में दो घंटे देने को तैयार हो, दो सीरियस घंटे देने को तैयार हो और प्रैक्टिस करने को तैयार हो, then you can come and approach this program. लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, देखिए प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा, राइट। आप में से जो आप वीडियो देख रहे हो, आप में से बहुत लोग लॉयर्स हैं, बहुत लोग डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, एमबीएज हैं, सीए हैं, कहीं ना कहीं किसी प्रोफेशन में है, बिजनेस में है। तो आपको तो मालूम है कि किसी भी प्रोफेशन में आपको टाइम देना पड़ा, किसी भी बिजनेस में आपको टाइम देना पड़ा, जब जाकर वो आपको फायदा दे रहा है। तो फिर ये चीज, सेम चीज अप्लाई होती है ट्रेडिंग में भी, सीखने में भी। आपको सीखने में थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। दिन में दो घंटे आप दो, सीरियसली दो घंटे दो मार्केट को। मार्केट के दौरान देने की जरूरत नहीं है, मार्केट के दौरान आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, मार्केट के दौरान आपको स्क्रीन पर बैठना ही नहीं है। ऑफ मार्केट स्टडी के लिए दो घंटे दो, कुछ एक समय दो स्टॉक को स्कैन करने के लिए, खोजने के लिए, दैट इज इनफ. उतना अगर आप कमिटमेंट कर सकते हो तो मैं आपको एकदम उक्ता बोल सकता हूं कि आपकी ट्रेडिंग में बहुत मल्टीफोल्ड जंप आएगा। लेकिन अगर आपके पास उतना भी समय नहीं है तो फिर ये प्रोग्राम मत ज्वाइन करना, निराश हो गए आप, आपको लगेगा कि bharat jhunjhunwala आपको धोखा दे रहा है। क्योंकि मेरे पास अगर आपको काम करना है, मेरे साथ आपको काम करना है, तो मेरे बराबर की एफर्ट, मेरे बराबर के लेवल का मेहनत आपको करना पड़ेगा। और अगर आप करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा। मिल रहे हैं लोगों को, लोगों को रिजल्ट मिल रहे हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स ये हमारे कुछ शॉर्ट प्रोग्राम्स हैं। ये Price Action का प्रोग्राम है, आ, ये ये हमारा आ, बहुत ही फेमस प्रोग्राम है, अल्टीमेट Price Action प्रोग्राम। और उसके बाद देखिए ये हम लोगों ने नया प्रोग्राम लॉन्च किया जो मैंने आपको बोला, ये एक Price Action और आरएसआई का कॉम्बो हम लोगों ने बना दिया। ये आरएसआई का एक प्रोग्राम है। आरएसआई मैंने एंड्रू कार्डवेल से सीखा है, सब जानते हैं मोमेंटम के। Andrew Cardwell is almost grandfather of RSI, तो मैंने एंड्रू कार्डवेल से आरएसआई सीखा है। तो आरएसआई के ऊपर ये प्रोग्राम है, एक ऑप्शन का प्रोग्राम है और एक इंटरडे का प्रोग्राम है। ऑप्शन बाइंग का प्रोग्राम है, इंटरडे का प्रोग्राम है। तो अगर आप अपनी एग्जिस्टिंग स्किल्स को अपस्किल करना चाहते हो then you can buy this short program. और शॉर्ट प्रोग्राम करने के बाद अगर आपको लगता है कि अगर आपको मास्टर ट्रेडर ज्वाइन कर लेना चाहिए, तो एक महीने के अंदर अगर आप मास्टर ट्रेडर ज्वाइन करते हो तो शॉर्ट प्रोग्राम में आपने जो इन्वेस्टमेंट की है हम उसको रोल ओवर कर देंगे। और सही मानिए फ्रेंड्स, ये वाला जो Price Action वाला प्रोग्राम है ये हमारा बहुत फेमस प्रोग्राम है, बहुत लोगों ने ये वाला price action का प्रोग्राम लिया और ये हमारा नया प्रोग्राम लिया। और इनमें से, इसमें से मैंने आपको कहा ना कि 90% लोगों ने मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम में अपने आप को अपग्रेड कर लिया है। पूरा समझ में आ गया है कि अगर आप सीख कर ट्रेड करोगे तो things are gonna be different, right. Next है मल्टीपल टाइम फ्रेम analysis. देखिए बहुत बहुत जरूरी है। मल्टीपल टाइम फ्रेम analysis क्या होता है कि आप किसी चार्ट को पूरा जूम इन कर रहे हो, राइट, ऑटोप्सी कर रहे हो, एक्सरे कर दिया आपने चार्ट की, अंदर और बाहर निकाल दिया। बड़े टाइम फ्रेम पे जो चार्ट दिख रहा है उसे जूम इन करके छोटे टाइम फ्रेम पे आप फाइन ट्यून करके एंट्री कर रहे हो। तो मल्टीपल टाइम फ्रेम analysis अगर आप अपने ट्रेडिंग में इस्तेमाल करते हो तो अगेन आपकी price action की जो एनालिसिस है या price action की ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग है वन एक स्टेप ऊपर जाएगी। यहां पर देखिए डेली चार्ट पे हम लोगों को यहां पर इनवर्स हेड एंड शोल्डर दिख रहा था। डेली चार्ट पे इनवर्स हेड एंड शोल्डर हम लोगों को दिख रहा था। अगर हम डेली चार्ट के हिसाब से यहां पर ट्रेड करते तो ऑफकोर्स यहां पर यह ब्रेकआउट होता और इस ब्रेकआउट पे हम एंट्री करते, जो कि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का जो नियम है वो हम करते। लेकिन अगर आप multiple time frame analysis use करते और डेली को आवरली में कन्वर्ट करते तो आवरली पे आपको यहां पर एक कप एंड हैंडल बनता दिखाई दे रहा था और ये कप एंड हैंडल का यहां पर एक अर्ली ब्रेकआउट आपको मिल गया। तो अगर आप डेली पे करते तो हो सकता है आपको वेट करना होता इतने समय के लिए, और अगर आपने इसे छोटे टाइम फ्रेम पे खोल लिया तो आपको एक अर्ली एंट्री मिल गई, जल्दी एंट्री मिल गई आपको, राइट। आपने क्या किया, पूरा जूम इन कर दिया चार्ट को, ऑटोप्सी कर दी चार्ट की आपने, पोस्टमार्टम कर दिया। वैसे ही देखिए यहां पर एक और एग्जांपल, ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न है जो कि एक डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न है, जो कि एक रिवर्सल पैटर्न है, राइट। तो जनरली क्या होगा कि हम हेड एंड शोल्डर पैटर्न में कब ट्रेड करेंगे, जब ये यहां से ब्रेकआउट देगा नीचे की तरफ, तभी हम यहां पर एंट्री करेंगे। लेकिन अगर हम multiple time frame analysis use करते हैं तो क्या कोई तरीका है जिससे हमें यहां पता चल जाए कि प्राइस जो है कमजोर हो गई है, हमें निकल जाना चाहिए या हमें शॉर्ट कर देना चाहिए? देखिए multiple time frame analysis use करके देखते हैं। और यहां पर देखिए क्या है, यह ट्रेंड लाइन का एक कंसेप्ट है, बहुत स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट है ट्रेंड लाइन का। ये भी हमारे एडवांस Price Action में कवर्ड है, ट्रेंड लाइन के ऊपर भी बहुत इन डेप्थ हम लोगों ने कवर किया है। तो यहाँ पर देखिए ये ट्रेंड लाइन, भाई यहाँ पर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ, फिर यहाँ पर देखिए रीटेस्ट हुआ, इसे एसआर फ्लिप बोलते हैं। भाई ये ट्रेंड लाइन को तोड़ नहीं पा रहा है। तो आप देखिए हमें कहां पर इतनी जल्दी नॉर्मल एंट्री हमारी यहां कहीं होती और ये अर्ली एंट्री यहां पर हो गई। कैसे? मल्टीपल टाइम फ्रेम analysis की वजह से। चार्ट को जूम इन किया, चार्ट को खोला और देखा अंदर में, समझ में आने लग गया कि कमजोरी है। भाई जब कमजोरी दिखेगी आपको तो छोटे टाइम फ्रेम पे पहले दिखेगी, फिर उसका इफेक्ट जो है बड़े टाइम फ्रेम पे धीरे धीरे स्पिल होता है।
ये तो मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस का ये नियम है, ये रूल है, ठीक है। तो ऐसे क्या देख रहे हो मेरे तरफ, बताया नहीं किसी ने अभी तक। तो मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस किस तरह से इस्तेमाल करना है। नेक्स्ट है इंडिकेटर्स को सेंसिबली यूज करिए। देखिए आज के टाइम पे जो चार्टिंग सॉफ्टवेयर है बहुत आसानी से उपलब्ध है, और जब किसी भी ट्रेडर को या किसी भी बडिंग ट्रेडर को वो चार्टिंग सॉफ्टवेयर का एक्सेस मिलता है तो वो पूरा ब्लोन आउट हो जाता है। इतने सारे indicator, right, MACD, RSI, CCI, Bollinger band, ADX, DMI और परसेंटेज are, Donchian channels, मतलब और क्या क्या नहीं, इतने इतने सारे इंडिकेटर है मुझे नाम भी नहीं पता। तो वो पूरा एकदम ब्लोन आउट हो जाता है और वो सोचता है कि मैं सबको सीख लूं, इंडिकेटर तो मजेदार है, जादुई कुछ है, क्योंकि भाई इंटरनेट पे और बहुत सारे अलग अलग यूट्यूब वीडियो में ऐसे बताया गया है, राइट। आरएसआई यूज करके मैंने बनाए एक करोड़, सोलह साल की उम्र से मैं यूज कर रहा हूं आरएसआई, राइट, इस तरह से बताया गया है। लेकिन हमें इसे सेंसिबली यूज करना है, इसे थोड़ा दिमाग लगा के यूज करना है। अंधकार में कभी भी इंडिकेटर पे भरोसा नहीं करना है, हमें हमेशा we have to seek confirmation. Indicator में सिग्नल आने के बाद price action से हमें कंफर्मेशन लेना है। ये चीज हम मैं बार बार बोलता हूं, अगर आप इंडिकेटर ट्रेड कर रहे हो, राइट, तो आपको ये चीज समझ में आ रही होगी किस तरह से इंडिकेटर के सिग्नल फेल होते हैं अगर आप उसे विदाउट कंफर्मेशन यूज कर रहे हो। दूसरी चीज, do not overload indicator. Indicator को ओवरलोड मत करिए। और एक और चीज जो मैंने यहां पर लिखा नहीं है वो है कि भाई price action को अपने रॉ रॉ फॉर्म में यूज करिए, राइट। बहुत जन को मैंने देखा है रेंको, राइट, बहुत जन को देखा है थ्री लाइन ब्रेक, बहुत जन को देखा है हाइकेनेशी, हाइकेनेशी कैंडल यूज करें, बहुत लोगों को मैंने देखा है। ये सब लैगिंग है, ये सब आपको बहुत लेट सिग्नल देते हैं, क्यों नहीं समझते हो? डेरिवेटिव ऑफ द प्राइस है, प्राइस के डेरिवेटिव हैं ये। हाइकेनेशी भी, हाइकेनेशी जो Candlestick Patterns होता है वो भी प्राइस का डेरिवेटिव है, रेंको प्राइस का डेरिवेटिव है, थ्री लाइन ब्रेक प्राइस का डेरिवेटिव है। ये रॉ price action अगर आपके अंदर पढ़ने की क्षमता है, रॉ वॉल्यूम अगर आपके अंदर पढ़ने की क्षमता है, तो ये सब के पीछे मत जाइए, जस्ट फैंसी थिंग्स। तो यहां पर देखिए, यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर एक बेयर डाइवर्जेंस आया, राइट, बेयर डाइवर्जेंस, लोग खुश, लोग खुश, दोस्तों में मौज, बेयर डाइवर्जेंस आ गया। बेयर डाइवर्जेंस के बाद क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, प्राइस वैसे के वैसे। हमें कोई भी यहां से price action से क्या कोई सिग्नल मिला? अभी मैंने आपको पढ़ाया ट्रेंड स्ट्रक्चर, देखो trend structure, break of trend structure कहीं है, ट्रेंड लाइन कहीं ब्रेक हुआ नहीं हुआ, किस लिए भाई इस डाइवर्जेंस को लेकर डांस कर रहे हो, राइट? ब्राई यहां ये देखा डाइवर्जेंस, लोग शुरू चिकनी चमेली चिकनी, अरे चिकनी चमेली नहीं है, राइट। इसको अगर फॉलो कर लिया अंधाधुंध तो पौवा आपको चढ़ाना पड़ेगा, उभर ही नहीं पाओगे कभी उससे चीज से। तो this is what आपको चाहिए, seek confirmation from the price action. देखो कि क्या प्राइस का स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, देखो कि क्या ट्रेंड लाइन टूट रही है, देखो कि क्या मूविंग एवरेज टूट रहा है, उसके बाद आप ट्रेड लो। देखो यहां पर एक एग्जांपल में देखो, यहां पर डाइवर्जेंस था, हाँ था, यहां पर डाइवर्जेंस ने क्या किया, देखो दोनों चीजें हुई है, एक तो ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गया, राइट, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गया, दूसरा मार्केट का स्ट्रक्चर भी ब्रेक हो गया। मेरे भाई हम लोगों ने अभी आपके साथ डिस्कस किया, हायर टॉप्स हायर बॉटम का सीक्वेंस यहां चेंज हो गया, हायर टॉप हायर बॉटम, यहां पर हायर टॉप हायर बॉटम नहीं बन रहा है। तो this is where the indicator will help you. आपको यहां पर थोड़ा इंडिकेटर आगाह कर देता है। इंडिकेटर क्या करेगा, आपको आगाह कर देगा। जब भी इंडिकेटर पे आप डाइवर्जेंस देखो तो थोड़ा सा उस ट्रेंड को लेकर आगाह हो जाओ, एक्शन नहीं लेना है। इंडिकेटर ये जो है एक्शन का सिग्नल नहीं है, indicator is just an signal to give you a evidence. Evidence आपको मिला है, कंफर्मेशन ट्रेंड देगी, कंफर्मेशन price action देगा। तो ये चीज का ध्यान रखना है, बस इतना सा ही करना है। और मेरी बात को एक अंतर अंतर दिल से एक रिक्वेस्ट है, नया साल है, एक रेजोल्यूशन बनाओ कि आप जो है सीख कर ट्रेड करोगे, लर्निंग में टाइम डालोगे और उसके बाद मजा लो। देखिए पिछला साल मार्केट बहुत अच्छा रहा है, बहुत बहुत अच्छा रहा है। आने वाले साल में हो सकता है आपको आपकी जो ट्रेडिंग जर्नी है उतनी आसान नहीं हो जो लास्ट ईयर रहा, राइट। क्योंकि भाई मार्केट का नियम है कि अगर एक साल इतना जबरदस्त ट्रेंड मिला है तो ये ट्रेंड जरूरी नहीं कि पूरे साल नेक्स्ट ईयर भी कंटिन्यू रहे, तो चैलेंजिंग होगा, राइट, इजी केक वॉक नहीं होगा। तो अगर आप सही तरीके से गाइडेड तरीके से लर्न करोगे, लर्न करके ट्रेड करोगे तो बहुत फायदा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स ये एपिसोड मैं यहीं खत्म करता हूं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया। पसंद आया तो आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को जल्दी से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने सुझाव विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। तब तक के लिए मैं bharat jhunjhunwala आप सबसे इजाजत मांगता हूं। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत एंड स्टे सेफ।